हेलो दोस्तो आजके इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वालों की दोस्तो अगर आपके पास यहाँपर इनफिनिक्स का फ़ोन है और आपके फोन पर दोस्तो यहाँपर जो मुबाइल नंबर है वो यहाँपर सेव नहीं हो रहा है तो इस प्रॉबलम को आप लोग तो दोस्तो इसके बारे में मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आप सभी को बताता हूँ तो यहाँ पर दोस्तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने mobile में setting को open कर लिना है उसके बाद यहाँ पर आपको application का option आएगा तो आप लोग application में click करिए और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को manage application में आ जाना है manage application में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर search bar दिखेगा तो आप लोग यहाँ पर search bar में click करिए और इस तरीके से आपको यहाँ पर contact लिख लेना है contact लिखने के बाद आप लोगों को यहाँ पर contact and dialer का option आ जाएगा तो आप लोग यहाँ पर click करिए और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर storage का option आएगा यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है clear all data का option आता है या तो फिर आपको यहाँ पर clear catch का option देखने को बिल सकता है तो आप लोग यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर आप पर्मिशन का option आएगा तो आप लोगों को आप पर्मिशन में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारा पर्मिशन्स यहाँ पर आपको सो करेगा तो आपको यहाँ पर इसमें सभी पर्मिशन्स को आपको यहाँ पर enable कर देना है यहाँ पर आपको फोन का permission मंगेगा, फोन का permission को enable कर लिजिए, file and media के permission को enable कर यह basically आपको सभी का permission यहाँ पर allow कर लेना है तो उसके बाद दोस्तों आपकी problem यहाँ पर solve हो जाएगी